हलो दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे देखे यहाँ पे आज मैं फोटोसप्ट आपको बताऊंगी यानि कि फोटोसप्ट में सुरू से आपको यहाँ पे क्लास करा रही हूँ अगर आप लोग को कोई भी फोटोसप में प्रोब्लम हो रहा है तो आप कॉमेंट बक्स में उसको मेंसन किजिए मैं उसको देख करके आप लोग को बताऊंगी कि आपको फोटोसप्ट में कैसे काम किया जाता है या कैसे आपको यहाँ पे सिखना है देखें यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि tools के बारे में सिखेंगे यानि कि part 1, part 2 और part 3 करके आपको यह सारे tools के बारे में एके करके clear कर दूंगी मैं तो आज मैं यहाँ पे Photoshop में सिखाती हूँ सबसे पहले यह tools के बारे में अगर आप लोग को ये Photoshop आपके laptop या आपके computer में नहीं है तो आप क्या कीजिए आप उसको यहाँ पे software को पहले अपने laptop में create कीजिए यानि कि आप software को डालिए उसके बाद Photoshop में काम को कीजिएगा देखिए यहाँ पे ज्यादा ये नहीं करते हुए अपने वीडियो के तरफ चलती हुए यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे सबसे पहले ये समझाने के लिए यहाँ पे हमें एक फोटो की जरुरत पड़ेगी तो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, यहाँ पर फोटो लेती हूँ, तो सबसे पहले फोटो को लेने के लिए हमें क्या करना होगा, हम फाइल पर जाएंगे और यहाँ पर open पर क्लिक करूंगी मैं, अब देखिए मैं पहले से फोटो को यहाँ पर download करके रखी हूँ, अगर आप लोग नहीं रखें तो आप लोग यहां पे डाउनलोड करके रखिए उसके बाद उस फोटो को यहां पे लिजिए और यहां पे ओपन कर लिजिए देखिए यह जैसे ही क्लिक की मैं यहां पे तो यह फोटो आ गिया अगर इस फोटो को बड़ा करना है तो बड़ा करने के लि तो देखें ये हमारा फोटो यहां पे बड़ा हो गया अगर आपको कंट्रोल प्लस में दिकत हो रहा है तो आप ये व्यू पे क्लिक किजिए और देखें यहां पे जूम इन और जूम आउट है अगर जूम इन करेंगे तो फोटो हमारा बड़ा होगा और जूम आउट करेंगे तो फोटो हमारा छोटा होगा तो माल लिजे हमें फोटो बड़ा हो गया है छोटा करना है तो जूम आउट पे जैसी क्लिक करूंगे तो ये देखिए मेरा फोटो यहाँ पे क्रियेट हो गया है उमिद करती हूँ कि जूम इन और जूम आउट अच्छे से समझ में आया होगा जूम इन का मतलब हुआ फोटो को बड़ा करना जूम आउट का मतलब हुआ फोटो को छोटा करना अगर आप लोग इस पे क्लिक करके किजेगा तब भी हो जाएगा या आप कीबोर्ड से कंट्रॉल प्लस दबाएगा तो ये बड़ा होगा अग कंट्रॉल माइनस दबाएंगे तो फोटो हमारा छोटा होगा आप लोग इउज कर लिजेगा आगे देखिए उसके बाद अब मैं यहाँ पे इस फोटो में ये सारे टूल्स का यूज करके यहाँ पे बताऊंगे तो सबसे पहले यहाँ पे कोई पेज लेती हूँ यहाँ पे अब यहाँ पे क्लिक की माल लिजे हमें पेज लेना है पेज के बारे में ये जब फाइल मेनू पढ़ाऊंगी तब आपको ये सारे option को clear कर दूँगे कि यहाँ पे कौनसे option से क्या होता है अभी आप लोग ये tools के बारे में सिखिए अब यहाँ पे मैं ले ली साई जब यहाँ पे okay की तो मेरा यहाँ पे यह आ गया अब इसके बाद हमें क्या करना है तो हमें करना है ये आपके पास tools का यूज तो देखिए सबसे पहले marquee tools दे रहा है तो marquee tools में देखिए यहाँ पे जैसी मैं click करती हूँ तो देखिए यहाँ पे आपके पास क्या होगा यहाँ पे लिखेगा marquee tools अब अगल में आपके पास aim लिख रहा है तो aim का मतलब है इसका shortcut की अगर keyboard से aim पूस कीज़ेगा तो हमारा select हो जाएगा या मैं यहाँ पे mouse के left button को push करूँगी तब भी मेरा select हो जाएगा अब हमें जैसे ही select मिलेगा तो आप इस tools पे क्या कीज़ेगा mouse के right button को push कीज़ेगा mouse के right button को push करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे right button push कीज़ेगा तो आपको चार option यहाँ पे show करेगा अब एक एक करके चारो option में different बताती हूँ आप यहाँ पे समझिए सबसे पहले rectangular tool mark you tools में होता है कि यह आपके पास work के रूप में दिखाई दे रहा होगा यह आपको round में दिखाई दे रहा है यह row में है और यह column में है अगर figure को जैसे आपको select करना है उसी परकार से इसमें से select किज़े माली जे हमें यह work के रूप में करना है तो मैं यहीं पे click करूंगी और जैसे ही यहाँ पे select करूंगी तो देखे यह बढ़ के रूप में select हो गया अब इसे माल लिजे उठा करके हमें next page में लेके आना है तो मैं यहाँ पे जैसी ही select की हूँ तो आप लोगो बगल में यह arrow key दिखाई दे रहोगा आप इसको नाम है move tools आप इस पे जैसे ही mouse के left button को push कीजिएगा तो यह देखे select यहाँ पे हो गया अब हमें क्या करना है इसे आप mouse के left button को push करते हुए आगर के आपको जहाँ पे रखना है वहाँ पे click कर लिजे और इसको जैसे यहाँ पे click करूँगी तो देखे एक symbol दिखाड़ा अगर figure को बड़ा करना है तो आप figure को यहाँ से push करके आप बड़ा कर लिजे उमिद करती हूँ कि यह वाला आपके पास retunular marquee tools बहुत अच्छे से समझ में आया होगा अगर माल लेजे इसे rounded में हमें काट करके कहीं दूसरे जगर लेके जाना है तो आप यह marquee tools पे click किजेगा आप करने के बाद mouse के देखे यह select है नहीं हट रहा है तो आपको select में जाना है और यहाँ पे deselect option दिखाए दे रहा है उस पे click कर दीजे देखे आपका जो select हुआ था यह हट चुका है अब जैसे select पे यहाँ पे जाओंगी और यहाँ पे rounded वाले को select करूंगी और यहाँ पे click करूंगी तो यह देखिए rounded में select हो गया अब हमें rounded को ही काट करके यहाँ पे लेके जाना है तो आप यह arrow key का use किजिए और यहाँ पे उठा करके यहाँ पे click कर लिजिए देखिए यह rounded में आपके पास यहाँ पे आया है क्यों आया क्योंकि हम यह market tools में rounded वाले को select की थी आगे single row दिया है और single column दिया है तो आप single row और column पे click किजिएगा तो आपको यह single row और column यहाँ पे हो जाएगा उमिद करती हूँ कि यह 4 option आप लोग को अच्छे से करने आ जाएगा अब यहाँ पे आपके पास दे रहा है concert tool तो magic tools magic lasso tools अब इसमें भी आपके पास mouse के right बटन को जब boost किजिएगा तो देखिए 3 options हो कर रहा है तो आपको एकिक करके सारे option के बारे में बता रही हूँ तो देखिए mouse के जैसे इस पे right बटन को push की तो यहाँ पे सबसे पहले lasso tool है तो lasso tool पे मैं जैसे ही left बटन को push करूँगी और हमें जहां से figure को drag करना है वहां से आप figure को drag किजिएगा देखिए मालीजे मैं drag करती हूँ यहाँ पे यहाँ पे drag की देखिए यहाँ पे drag कर रही हूँ यहाँ पे mouse के left बटन को push करते हुई आपको जहां तक खीचना है आपको जहां तक figure को cut करना है वहां तक आप mouse के left बटन को push करते हुई आप लोग यहाँ पे select कर लिजेगा देखिए ये हमारा select यहाँ पे हो चुका है अब इसे माल लिजे उठा करके लेके यहाँ पे आना है तो आप ये arrow का symbol का use किजेगा और इसे जैसे ही drag किजेगा देखिए ये next page में हमारा यहाँ पे आ गया तो आप लोग ये भी कर लीजेगा आगे आपके पास जैसे ही लासो टूल पे क्लिक कर रही हूं तो आगे दिया गया है polygon lasso tool आप जैसे ही polygon lasso tool पे क्लिक किजेगा तो ये देखिए हमारा यहाँ पे ये polygon lasso tool के सहारे mouse के left button को boost करते हुए जहां पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है जहां जहां करना है माउस के लेफ्ट बटन को पूस करते जाए और जैसे माउस के लेफ्ट बटन को पूस करते जाएगा वहां तक आपके पास ये सलेक्ट हो जाएगा माली जे हम इंड करना है यहीं पर यहां से स्टार्ट किरती तो यहाँ पे क्लिक करके और इंटर की बोर्ड से इंटर पूस कर दिजेगा जैसी मैं इंटर पूस करूंगे देखिए सेलेक्ट कर दिया अब सेलेक्ट कर दिया फिर से उठा कर लेके आना है तो आप इसको उठाइए यहाँ पे रखिए और यह एरो का सिम्बल ही उचके जिए और यहाँ पर drag करके डाल दीजिए, उमित करती हूँ कि ये वाला ही भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, अब जैसे ही right click करूंगे, यहाँ पर apply कर देती हूँ, अब magic lasso tool, देखिए ये तीनों lasso tool में सबसे based magic lasso tool होता है, और lasso tool होता है, polygon का उतना use नहीं होता है, लेकिन ये दोनों का use सबसे better रहता है, तो आप लोग यहाँ पर click किजिएगा, magic tools का use किजिए, यहाँ पर click किजिए, और देखिए, mouse के हमें, जैसी mouse के left button को push करूंगे न, तो ये जितना आपके पास select करना है, उतना आपके पास ये select करना start कर देगा ऐसे अपने figure को काट लिजिएगा, और काटने के बाद आप जैसी mouse को घुमाईएगा, ये अपने आप आपके पास यहाँ पर add हो जाएगा, अभी add हो गया, अभी इसे उठा के रखना है, यहाँ पर click किजिए, और यहाँ पर लेके आजेए, देखिए ये अच्छे से cut देखिए select को हटाना है, तो select menu में जाऊंगी, और select menu में जाने के बाद जहाँ पर deselect लिखा रहता है, वहाँ पर click करूँगी, तो जो select रहता है, ये select हट जाता है, अब magic tool पे मैं जैसे ही click करूँगी, magic tool का मतलब समझे है, कि माल लीजे ये white color जो दिखाई दे रहा है, इसे हमें हटाना है, और यहाँ पे कोई दुसरा color फील करना है, तो उसके लिए magic tool का यूज करते हैं, आप magic tool पे click किजेगा, करने के बाद मैं जैसे ही इस पे click करूँगी, तो ये देखिए, ये हमारा यहाँ पे select हो गया है, अगर आप लोग को नहीं आ रहा है, तो फिर से आप ये select में जैए, deselect में हटा दी यहाँ पे, और magic tool पे मैं click की mouse के left button को, और जहाँ पे हमें हटाना है, वहाँ पे left button को push कर लिजे, आप push करने के बाद माली जिसमें कोई दूसरा color फील करना है, तो आपको यहाँ पे color दिखाई दे रहा होगा, आपको जैसा color लेना है, उस color को यहाँ पे feel कर लिजे, अब करने के बाद आपको यहाँ पे okay click कर लिजे, अब आपको यहाँ पे feel का box दे रहा है, तो मैं जैसे ही paint पे click करूंगे और यहाँ पे click करूंगे तो देखे इसके background का color यहाँ पे change हो गया है, उमिद करती हूँ कि यह भी बहुत अच्छे से आपक इसको समझते है, माले जै मैं फिर से magic tool पे गई और यहाँ पे select की और select करने के बाद देखे मेरा यह select हो चुका है, तो यहाँ पे यह पूरा clean करने के लिए इसको क्या होता है, देखे यहाँ पे size 32 का दे रहा है, मैं इसको हड़ रख करके करज़, इसको back करती हूँ और 50 कर करती हूँ और okay कर देती हूँ, जैसे okay करूँगी तो देखे अभी भी मेरा यह दिखाई दे रहा है, तो इसको फिर से हटाने के लिए यहाँ पे size को और बढ़ाईए, और बढ़ाने के बाद माली जै मैं 80 कर दी, 80 और यहाँ पे okay की, तो देखे यह 80 का size आपको यहाँ पे दिखा रहा है, उमीद करती हूँ कि यह भी आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे समझ में आया होगा, magic tool का भी use आपको समझ में आ गया, अगर माली जै से 100 कर देती हूँ, यहाँ पे 100 की, और 100 करने के बाद इंटर की मैं यहाँ जैसे इंटर करूंगी, तो देखे यह 100 का size आपके पास यहाँ पेंट में जाती हूँ, और यहाँ पे क्लिक करती हूँ, magic tool और यहाँ पे, देखे पूरा यह से दिखा रहा है, अगर इसे और भी clean करना है, तो आप इसको हटा दीजिए, और यहाँ पे 75 का कर देते हैं, 75 का, और यहाँ बोके करते हैं, देखे 75 का यहा उमिद करती हूँ, कि यह भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, अब आगे यहाँ पे दे रहा है, crop tool, तो crop tool का मतलब है, इसे काटना, माली जी हमें इतना दूर cut करना है, तो crop tool का यूज़ करूँगी, और यहाँ पे select करूँगी, तो देखे और जैसे enter push होगी, तो यहाँ पे देखे यह भी आगे आगे आपके पास crop हो गया, यानि crop का मतलब होता है, काटना, आगे दिया है, आपके पास यहाँ पे कौन सा, यह पे slice tools दिया है, तो आप slice tool का उतना यूज़ नहीं होता है, अगर आप लोग चाहते हैं, तो आप यहाँ पे click किज आप यूज़ कीजिए, अगर आप लोग को जो भी इसमें problem आ रही है, आप लोग comment box में दिखाए, मैं देख करके उसको आपको यहाँ पे फिर से बताने की कोशिस करूँगी, उमीद करती हूँ कि आप लोग को बहुत अच्छे से वीडियो समझ में आया होगा, अगर समझ आज में आया तो आप लाइकन सस्क्राइब जरूर कीजिए, और अपने दोस्तों के पास सेर भी कीजिए, और इसको सस्क्राइब कर लिजिए, और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए, इसलिए जो भी मैं latest video बनाऊंगी, तो आपको notification आ जाएगा, और वहाँ पे आप लोगो अच्छे से आप काम को कर पाईएगा, थैंक यू